नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study with AKASH में। और आज मैं आपके लिए Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न जो है, कौन सा राज्य स्थानिक खतरे वाले फूलों के संरक्षण पर रिपोर्ट जारी करने वाला पहला राज्य बन गया है? तो इस क्वेश्चन का मतलब समझिए, स्थानिक खतरे मतलब उस स्थान पे जो फूल होते हैं उनका जो, जो क्वांटिटी होती है, आप बोल सकते हैं जो उपज होती है वो बहुत कम हो जाती है, तो उसी को ये जो है इनका संरक्षण करने के लिए रिपोर्ट जारी करी गई है। तो कौन सा पहला राज्य है? ये उत्तराखंड बन गया है। ठीक है, ये उत्तराखंड राज्य जो है स्थानिक खतरे वाले फूलों के संरक्षण पर रिपोर्ट जारी करने वाला पहला राज्य बन गया है। ठीक है, रिपोर्ट में 1100 से अधिक दुर्लभ पौधे, कितने? 1100, 1100, 1100 से अधिक दुर्लभ पौधों को विलुप्त होने से बचाया जाएगा। ठीक, कि मतलब वो पूरी तरह से गायब हो जाए इससे पहले उसको क्या किया जाएगा, संरक्षण किया जाएगा और उसको, उसकी उपज को जो है बढ़ाया जाएगा, मतलब पौधे लगाए जाएंगे और भी। ठीक है, अब अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि आंध्र प्रदेश ने एमएसएमई के लिए कितने करोड़ रुपए का मेगा रीस्टार्ट पैकेज लॉन्च किया है? तो ये किसने किया है? ये आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने किया है। मैंने आपको एमएसएमई के बारे में बता रखा है, तो आप कमेंट में जितना कुछ भी एमएसएमई के बारे में जानते हैं तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं, और अगर कोई डाउट है तो कमेंट में लिखें, मैं उसका सोल्यूशन दूंगा। ठीक है आपको। अब इसमें क्या किया है ये भी पता होना चाहिए, कितने करोड़ का मेगा रिस्टार्ट पैकेज लॉन्च किया है। ये आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है। इसमें ऑप्शन जो है गड़बड़ हो गया है, इसमें कितने रुपए पूछा है तो मैं आपको बता देता हूँ। तो इसमें कितने रुपए का पैकेज लॉन्च किया है, 1110 करोड़ रुपए का पैकेज लॉन्च किया है। ठीक है, घोषणा करी ही कि जो है एमएसएमई के लिए मेगा स्टार्ट पैकेज लॉन्च करेंगे, ये घोषणा की है आंध्र प्रदेश ने। ठीक है, इससे अभी तो इन्होंने पूरा नहीं दिया है, ग्यारह हज़ार, ग्यारह सौ दस रुपये करोड़ रुपए जो है ये नहीं दिए हैं। इन्होंने दिए कितने हैं अभी पहले जो है इन्होंने केवल 450 करोड़ रुपए दिए हैं। ठीक है, और इस इतने 450 करोड़ रुपए जो दिए हैं इसके तहत जो है अट्ठानबे हज़ार, अट्ठानबे हज़ार जो इकाइयाँ हैं उनको लाभ मिलेगा। ठीक है, और इनके तहत जो ये इकाइयाँ, इकाइयाँ का मतलब यहाँ पर ये है कि जो छोटे-मोटे रोजगार हैं इनको जो है प्रोत्साहन मिलेगा। ठीक है, और क्या किया जाएगा, इससे लगभग दस हज़ार, दस लाख से भी अधिक, दस लाख से भी अधिक लोगों को रोजगार मिलेगा। और इसमें यह भी कर दिया गया है कि राज्य सरकार M E M S M E, ठीक है, राज्य सरकार क्या करेगी, राज्य सरकार का मतलब यहाँ पर आंध्र सर, आंध्र प्रदेश से है। आंध्र प्रदेश क्या करेगी कि एम एस एम ई द्वारा निर्मित 360, 360 वस्तुओं को, ठीक है, 360 वस्तुओं को सीधे खरीदेगी और 45 दिनों की अवधि में उनको भुगतान करेगी। मतलब 360 जो वस्तुएं खरीदेंगी एम एस एम ई से, उसका भुगतान जो होगा वो 45 दिनों के अंदर कर देगी, ठीक है। अब चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले मैं आपको आंध्र प्रदेश के सीएम के बारे में बता दूं कि आंध्र प्रदेश के जो सीएम है वो कौन है। आंध्र प्रदेश के सीएम है वाई एस जगन मोहन रेड्डी, जगन मोहन रेड्डी, ठीक है। अब चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि यहाँ पे बताना है किस सरकार ने, ठीक है, यहाँ पे किस सरकार ने 25 मई को झीरम श्रद्धांजलि दिवस के रूप में मनाए, मनाया, मनाएगी, ठीक है, या मनाया जाएगा। तो ये कौन सी गवर्नमेंट करेगी? ये छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट करेगी। ऐसा क्यों हुआ है? पहले तो मैं आपको बता दूं कि झीरम जो है वहाँ पर एक स्थान है जहाँ पर जो है, चलिए इसके बारे में मैंने आपको नोट्स दे दिया है, अगर आपको और भी अच्छे से नोट्स बनाना है तो आप वहाँ से कॉपी कर सकते हैं या स्क्रीनशॉट लेकर आप अपना नोट भी बना सकते हैं। चलिए नोट को देख लेते हैं। अब आप नोट्स देख सकते हैं कि 25 मई 2013 को, ठीक है, झीरम घाटी, ठीक, में पार्टी की रैली के दौरान नक्सलियों ने कांग्रेस नेताओं के काफिले पर हमला कर दिया था, ठीक है। इस हमले में तत्कालीन राज्य कांग्रेस प्रमुख नंद कुमार पटेल, उस समय के जो प्रमुख थे नंद कुमार पटेल और पूर्व नेता प्रतिपक्ष महेंद्र कर्मा और पूर्व केंद्रीय विद्याचरण शुक्ल, ठीक है, केंद्रीय मंत्री विद्याचरण शुक्ल सहित 29 लोग मारे गए थे, 29, ठीक है, 29 लोगों की डेथ हो गई थी, मार डाले गए थे। तो इसी वजह से जो ये झीरम श्रद्धांजलि दिवस मनाया जाता है और ये झीरम नाम पड़ा था झीरम घाटी की वजह से, ठीक है, आपको ये याद रखना है। नक्सली हमला भी हुआ था, इसमें 29 लोग मारे गए थे। अब अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस, मतलब इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रन डे, इसको I N C D भी बोलते हैं, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। कब मनाया जाता है जल्दी से बताइए? ये 25 मई को मनाया जाता है, तो हम लोग टिक कर लेंगे, ये 25 मई को मनाया जाता है इंटरनेशनल गुमशुदा या अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस, इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रन डे, ठीक है। इसके बारे में भी फैक्ट जान लेते हैं।
चलिए देखते हैं। हर साल 25 मई को दुनिया भर में उन गुमशुदा बच्चों को याद करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस मनाया जाता है, ठीक है, जिन्होंने अपने घर को पा लिया है, मतलब जो गुमशुदा हो गए थे और उन्हें ढूंढकर उनके घर पहुंचा दिया गया है, उनकी याद में मनाते हैं, ठीक है। और उन लोगों को याद करते हैं जो अपराध के शिकार हो चुके हैं, और उन लोगों को भी इसमें याद किया जाता है जो इसमें जो है परेशानी झेल चुके हैं या पूरी तरह से उनकी डेथ कर दी गई है, ये इसलिए भी मनाया जाता है। और जो लोग अभी भी लापता है उन्हें खोजने का प्रयास जारी रखते हैं। ये किसके बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं? ये I am C D के बारे में पढ़ रहे हैं, इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रन डे के बारे में पढ़ रहे हैं। चलिए इसमें थोड़ा सा और भी है, वो भी देख लेते हैं। I M C D का प्रतीक जो है वो क्या है? भूल भुलैया है, ये आपको याद रखना है। इसका सिंबल क्या रखा गया है? भूल भुलैया रखा गया है, ठीक है। इस दिन की घोषणा जो है उन्नीस सौ तिरासी में अमेरिकी राष्ट्रपति कौन? रोनाल्ड रीगन, ठीक है, डोनाल्ड नहीं है, रोनाल्ड है, रोनाल्ड रीगन द्वारा की गई। पहली I M C D 2001 में international centre for missing and exploited children I M C E C missing children Europe और यूरोपीय आयोग के संयुक्त प्रयासों के माध्यम से देखी गई थी, ठीक है। आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और ये पीसीएस लेवल के Current Affairs हैं, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप अच्छे से पढ़िए, नोट्स बनाते चलिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं कि जापानी पेशेवर पहलवान हाना किमुरा का कितनी उम्र में निधन हो गया। ये गर्ल हैं, ठीक है, आप इनका नेम कंफ्यूज मत होइए, कोई आदमी हो, लेकिन ये जो है लेडीज़ हैं, गर्ल है, कि इनकी एज क्या है? 22, ठीक, इनकी उम्र केवल 22 साल ही है, ठीक है। इनका निधन हो गया है और निधन होने का कारण नहीं पता है। इनके बारे में मैंने फैक्ट लिखा है, तो आप फैक्ट देख लीजिए। चलिए पढ़ लेते हैं। हाना किमुरा का 22 वर्ष की उम्र में या 22 साल की उम्र में निधन, ठीक है। इन्होंने क्या किया, नेटफ्लिक्स सीरीज़ चलती है, आपने देखा होगा, रियलिटी सीरीज़ टेरेस हाउस, ठीक है, कौन सा हाउस? टेरेस हाउस के नवीनतम सीजन में भी अभिनय किया है, मतलब एक्टिंग करी है। और किमुरा ने 2016 में Japan pro wrestling junior plate में अपना पहला खिताब जीता, ठीक है। कहाँ पर? 2016 में Japan pro wrestling junior plate में अपना पहला खिताब जीता और 2019 में स्टारडम में शामिल हुई। इसलिए ये क्वेश्चन जो है इम्पोर्टेंट है, आप इसको भी ध्यान में रखकर चलेंगे। और आप ये भी जानिए कि इनकी मौत का पता नहीं चला है कि किन कारणों से इनकी मौत हो गई है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया था डेट का, 22 पड़ गया तो मैंने 24 कर दिया है। तो चलिए इस क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। किस देश ने ओपन स्काई संधि से बाहर निकलने की घोषणा करी है? तो ये किसने घोषणा करी है? ये अमेरिका ने घोषणा करी है। और मैं आपको इसके बारे में बता दूं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है प्री के लिए, ठीक है। आप लोगों को लग रहा होगा कि मैं सारे टॉपिक प्री के बता रहा हूँ, लेकिन ये सच है कि मैं इसमें सारे क्वेश्चन जो है प्री से रिलेटेड ही रखा हूँ, अदरवाइज़ एक भी क्वेश्चन मैं बाहर एग्जाम के लिए नहीं रखा हूँ, ठीक है। और अब हमें पता होना चाहिए कि ओपन स्काई संधि क्या होती है, ठीक है। जो बड़े लेवल के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उनको ये पता होना चाहिए डिटेल में, ठीक है। केवल इतना ही नहीं कि किस देश ने ओपन संधि से बाहर निकलने की घोषणा की है, अमेरिका। ऐसा नहीं कि ओपन संधि, स्काई संधि पता भी होना चाहिए। चलिए इसके बारे में पढ़ते हैं, चलिए पढ़ लेते हैं इसके बारे में। आप देखिए, मैंने इसमें फैक्ट लगा दिया है, पेज को लगा दिया है कि अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने हाल ही में घोषणा करी कि अमेरिका अब ओपन स्काई संधि से अलग होगा, ठीक है। अब संधि के बारे में पढ़ते हैं कि ओपन स्काई संधि पर 2002 में कब हस्ताक्षर किए गए? 2002 में हस्ताक्षर किए गए। और इस संधि ने प्रतिभागियों के लिए एक हवाई निगरानी प्रणाली, मतलब आप जो है इसमें जितने सदस्य देश होंगे उनके एरिया में जा सकते हैं, लेकिन जिस जहाज़ को ले जाएंगे उस वो जो है उसमें हथियार नहीं होना चाहिए, मतलब बिना हथियार के जहाज़ से आप राउंड कर सकते हैं, ठीक है। इससे जो है आपका क्या होगा, मित्रता का भाव रहेगा। और अगर आप ऐसा करते हैं कि हथियार लेकर जाते हैं तो ये संधि का उल्लंघन माना जाएगा, ठीक है। एक हवाई निगरानी प्रणाली की स्थापना की संधि पर हस्ताक्षर करने वाले चौंतीस सदस्य देश हैं, ठीक है। कितने देश हैं? चौंतीस सदस्य हैं। अमेरिका और रूस दोनों संधि के हस्ताक्षर करता है। अब देखिए प्रॉब्लम क्या हुई, अमेरिका क्यों हटना चाहता है वो भी मैं आगे बताऊंगा आपको कि अमेरिका इसलिए इसमें जो है हटना चाहता है क्योंकि रू, रूस जो है इस संधि का पालन नहीं कर रहा है। चलिए विशेषता पढ़ लेते हैं इस संधि की क्या है। यह संधि निहत्थे हवाई अवलोकन का एक क्षेत्र स्थापित करती है। अभी मैंने क्या बताया कि हथियार नहीं ले जाना होता है, तो निहत्थे हवाई अवलोकन का एक क्षेत्र स्थापित करती है। इसके तहत हस्ताक्षरकर्ताओं के क्षेत्रों पर अवलोकन की अनुमति है, मतलब जिन जिन सदस्यों ने इस पे साइन किया है उनके आप क्षेत्र में अवलोकन कर सकते हैं, लेकिन कंडीशन क्या है कि आप हथियार नहीं ले जाएंगे, निहत्थे जाएंगे, ठीक है। यह आपसी समझ को बढ़ाता है और सभी आपसी समझ को बढ़ाता है और सभी प्रतिभागियों में विश्वास उत्पन्न करता है, ठीक है। आपका इतना पॉइंट क्लियर हो गया कि हस्ताक्षर कब हुए, 2002 में, सदस्य कितने हैं, 34 हैं, ये आपको याद रखना है। अमेरिका और रूस दोनों इस संधि के हस्ताक्षर करता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब इसमें पढ़, पढ़ते हैं समस्या क्या है, क्यों जो है हट रहा है अमेरिका पीछे। अमेरिकी राष्ट्रपति ने संधि से पीछे हटने की घोषणा करते हुए आरोप लगाया कि रूस इस संधि की अवहेलना की है। डोनाल्ड ट्रंप ने राष्ट्रपति बनने के बाद तो यह ऐसा तीसरा समझौता है जिससे अमेरिका अलग हुआ है, ठीक है। ये तीसरा मतलब इसे दो ऐसे समझौते हैं जिससे अमेरिका ने जो है पीछे हट लिया है। अब ये थर्ड ऐसा है जिसमें हुआ है ऐसा। अब देखिए हस्ताक्षरकर्ता देश कौन-कौन से हैं ये हम लोग देख लेते हैं। आपने नोटिस किया होगा कि इसमें जो देश हैं ज़्यादातर जो है यूरोप के और अमेरिका के ही हैं, अमेरिका कॉन्टिनेंट के हैं, साउथ और नॉर्थ और यूरोप कॉन्टिनेंट के। तो चलिए इसमें देखते हैं, पढ़ते हैं। इस संधि के हस्ताक्षर हस्ताक्षरकर्ता देशों में United Kingdom, Canada, France, Germany, Spain, Italy, Finland, पुर्तगाल, स्वीडन, तुर्की, Belgium, Belarus, Croatia, Bulgaria, Bosnia, Herzegovina, check गणराज्य, एस्टोनिया, डेनमार्क, जॉर्जिया, फिनलैंड, रूस, आइसलैंड, हंगरी, स्लोवाकिया, रूस, यूक्रेन, स्लोवेनिया, ठीक है, ये देश शामिल है। लेकिन इसमें किर्गिस्तान एकमात्र ऐसा देश है जिसने संधि की पुष्टि नहीं की है, ठीक है। ये भी उन्हीं के पास में देश पड़ता है, इसलिए इसका नाम जो है मैंने लिख दिया इसमें कि इसने जो है पुष्टि नहीं की है। चलिए इसके आगे भी देख लेते हैं। अब आपको क्या पता है क्या इंडिया और जापान के बीच में भी कुछ ऐसा चलता है? इंडिया और जापान के बीच में भी ऐसी कोई संधि है? चलिए आगे बढ़ते हैं, जानते हैं। अब आगे देखेंगे कि भारत के बारे में, ठीक है। भारत की जापान के साथ भी एक ऐसी संधि है, ठीक है। भारत की जापान के साथ भी ऐसी ही संधि है। भारत और जापान ने 2017 में ओपन स्काई समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। भारत ने नागरिक राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन नीति 2016 के अनुसार इस समझौते पर हस्ताक्षर किए, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा और आप इसका स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लीजिए और इसको नोट्स बना के पढ़िए और इसका रिवीजन करिए। हंड्रेड परसेंट इसमें से क्वेश्चन आना ही आना है, ठीक है। अब चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बार बार मुझे दिख रहा था पेपर में, तब इसीलिए मैंने जो है इसका नेम उठा के रख दिया है कि हाल ही में चर्चित पैंगोंग सो झील किस जगह स्थित है? कौन सी? पैंगोंग सो झील किस जगह स्थित है? तो ये कहाँ स्थित है? ये लद्दाख में स्थित है, ठीक है, जहाँ पर चाइना ने कब्जा कर रखा है ऊपर के रीजन में, जैसे ये वाला एरिया है, ये वाला, तो यहाँ पे ये झील पड़ती है इस जगह पे। तो ये जो है चीन अधिकृत क्षेत्र है। पाकिस्तान इधर का मानता है, लेकिन अब इंडिया ने पूरी तरह से समझिए कब्जा ही कर लिया है। अब कोशिश है इंडिया की कि पाकि चीन से भी जो है अपना हिस्सा छीन लिया जाए, जिस पे वो अपना अधिकार बताता है जो कि है नहीं, है ना। चलिए इसमें भी फैक्ट पढ़ लेते हैं।
है, इंपॉर्टेंट है, ये भी समझ के चलिए कि आप जितना पढ़ेंगे आप अच्छे से सीखेंगे। पोंगसो झील लद्दाख में स्थित है, ठीक है। भारत मई 2020 से लगातार भारत के चीन अधिकृत क्षेत्र में प्रवेश कर रहा है, मतलब भारत का एरिया है तो भारत तो प्रवेश ही करेगा, है ना। और लद्दाख में गैलवान नदी, देखिए कौन सी नदी, गैलवान नदी। क्वेश्चन पूछ सकता है कि गैलवान नदी किस राज्य से संबंधित है, तो आपको याद रखना है लद्दाख से, ठीक है। और पैंगोंग त्सो झील, ठीक, ये कहाँ पर है, तो ये भी लद्दाख में। और सिक्किम में नाकुला में गतिरोध में शामिल हो रहा है। देखिए सिक्किम में दो दर्रे हैं जिनका नेम एक जैसा है, एक नाथुला और एक नाकुला, ठीक है, एक ये नाकुला। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, जब आप सिक्किम में ऐसे जाएंगे तो नाकुला यहाँ, नाथुला यहाँ पड़ जाता है, नाकुला ऊपर पड़ता है जाके, जहाँ पे अभी हाल ही में जो है टेंशन हो गई थी, है ना, इंडिया और सिक्किम के सोल्जर्स के बीच में। तो आपको याद रखना है नाथुला पहले पड़ जाता है मानसरोवर जाने के रास्ते में, और नाकुला जो है वो आगे पड़ता है, ठीक है। बेहतर इलाके के आधार पर चीनियों की लगातार मौजूदगी को भारतीय सेना द्वारा चुनौती दी जा रही है, जिन्होंने हाल ही में गालवान घाटी, ठीक, अब देखिए गालवान गैलवान घाटी में बुनियादी सुविधाओं और का विकास किया है, ठीक है। विकसित बुनियादी ढांचा उन्हें बढ़ी हुई आवृत्ति और गहराई के साथ गश्त करने की अनुमति दे रहा है। दिसंबर 2022 तक, देखिए इसमें ये थोड़ा सा अच्छी खबर है, दिसंबर 2022 तक जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, राज्यों की रणनीतिक महत्व की इकसठ, सिक्सटी वन सड़कें पूरी हो जाएंगी, जिनकी लंबाई कितनी है, चौंतीस सत्रह किलोमीटर तक होगी। कितनी? चौंतीस सौ सत्रह किलोमीटर, आप देख सकते हैं थर्टी फोर सेवनटीन किलोमीटर, ठीक है। आपको याद रखना है कितनी सड़कें पूरी हो जाएंगी, सिक्सटी वन सड़कें पूरी हो जाएंगी, ये इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं इसके। अगला क्वेश्चन है, सॉरी मैं आगे निकल आया, एट क्वेश्चन को देख लेते हैं पहले। अगला क्वेश्चन है, पश्चिमी घाट के सतत विकास को देखने हेतु गठित समिति का नाम क्या है? ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या नाम है? कस्तूरी रंगन समिति नाम है, ठीक है, आप इसको याद रखिएगा। पश्चिमी घाट के सतत विकास, ठीक है, कौन सा घाट? पश्चिमी घाट है, पूर्वी घाट मत याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। पश्चिमी घाट का मतलब जैसे ये इंडिया है आपका, तो इधर का जो एरिया है, ये वाला एरिया है, इस घाट की तरफ, मतलब गुजरात की तरफ, ठीक है, अच्छे से याद रखिएगा। कौन, कौन सी समिति है? कस्तूरी रंगन समिति। चलिए अगले क्वेश्चन को अब देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मंडल दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये किस तिथि को मनाया जाता है? ये 24 मई को मनाया जाता है, ठीक है, ये याद रखिए। Thank you. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.